मर गया कुट्टा राजपूत की चिता अकेले कैसे जलती इसलिए मेरे बेटे की चिता बुझने से पहले तेरी बली देदी कुट्टे अब कोई भी पुलिस ओफिसर आएगा तो उसे इसकी समाधी दिखा देना उसके बाद उसे डूटी जोएन करने को बोलना सबज करें मेरी बाद सर्क जिन्दा है जिन्दा है सब चुप चाप रहो किसी भी तरह ये बात भार नहीं पहली चाहिए ये आपके ही नहीं हमारे भी भगवान है बच्चों की कसम हम किसी को नहीं बताएंगे सर्क जिन्दा है ये हमें मालूम पड़ा लेकिन बाओ जी को यकिन दिलाने के लिए हमने कफन रख दिया था और सर का इलाज करवाने के लिए हम उन्हें हैदराबाद ले आए यहां आकर डॉक्टर को दिखाया तो उन्होंने कहा कि सर का बचना बहुत मुश्किल है कि किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है ऐसे में बच्ची को बचाना मुश्किल था कुछ समझ में नहीं आ रहा था तुम्हें जब पहली बार देखा तो साहब को आकर बताया फिर साहब ने पूरे इंक्वाइरी की हमें मालूमें कि तुम्हें बच्ची पसंद नहीं है तो हमने एक नाटक रचा और बच्ची को तुम्हारे पास पहुचा दिया उसके बाद क्या हुआ तुम्हें तो पता है इससे तुम्हारा कोई संबन नहीं है फिर भी हमने तुम्हें काफी तकलीफ दी है मगर बच्ची को बचाने का हमारे पास इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं था तो मैं कैसे सौरी बोलूँ ने ने कोई बात नी मैं भगवान से उनके लिए प्रात्ना करूँगा डक्टर आप तभी लोग मिल सकते मैया सती बाबू, मेरी बच्ची बच्ची को अनात मस समझा सर सती बाबू ठीक से देख भाल कर रहे है बच्ची के बारे में आप बेफिक्र रहे है अब मेरी जिम्मेदारी है सर सर क्या हो आपापा? कुछ नहीं बेटा अंकल को नीन नहीं आरी है न? इसलिए हम सब इदर खड़े यह गाना सुनेंगे तो इनको नीदा चाय की पापा हम जा रहे हैं बच्ची का ख्याल लगना पुलिस ही नहीं उसका यूनिफॉर्म भी ड्यूटी करता है कि मारा कुट्टे को तब तक बारो जब तक यह बता नहीं दे क्यों रे चुप चाप बता दे कि कहा चुपाया उसे वरना अंजाम बहुत बुरा होगा जिजू ओ मर गया ऐसा यह लोग बता रहे हैं फिर भी आप कहां एक कहां इसा क्यों पूछ रहे हैं उसको जिधर भी पास निकालेंगे तो फिर से तुम्हें बानने के लिए आएगा फिर क्यों उसके बीचे पड़े हैं मतलब अपने जैसा नहीं है जो बोलता है वो करता है जिन्दा रहेगा तो बीना बुले चला है अगर वो मर गया तब यह जो सोचा है करके दिखाएगा मैं भी वही चाहता हूँ मेरे हाथो उससे फिर मरने के लिए यहां आना होगा आएगा आएगा ऐसा मत बोलो जीजू ऊपर ततास्तु भगवान रहते हैं जल्दी में ततास्तु बोल देंगे तो फिर सोचो क्या बात है बहुत मोड में लग रहे हो सीटी मारा इसलिए पचास रुए फाइन बरो यह दूआ बलू मैंने जो पैसा बोला ना बरो तो बाड़ी पट्री के ऊपर जाएगी जोक मार रहा है इससे पकड़ो मारेगा विक्रम राठोर का असिस्टेंट है कौन सा विक्रम र है जरा उदर देख हाई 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 कि अधिया अधिया आपके सामने हाथ जोड़ता हूं इधर से स्टार्ट करो उधर से मारोगे तो अधिया ने अरूल्स क्या पना रहा है आप इधर से स्टार्ट करो न अभी नहीं रहे अभी मुझे गाह में बहुत काम है ऐसा करो फुर्सत मिलते ही तुमसे मिलेंगे ओके सर आपके लोटने तक हम यही रहेंगे